नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए नजर डालते हैं आज की badi khabar पर। उत्तर प्रदेश की अमेठी और रायबरेली लोकसभा सीटों पर कांग्रेस के उम्मीदवारों को लेकर आज सस्पेंस खत्म हो सकता है। उम्मीद है कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे आज दोनों सीटों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा करेंगे।
पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा के अमेठी और रायबरेली से उम्मीदवारी को लेकर अटकलें अब तेज हो गई है। राहुल गांधी को साल 2019 में अमेठी में smriti irani से अप्रत्याशित हार का सामना करना पड़ा था। आपको बता दें कि सूत्रों के मुताबिक राहुल नहीं चाहते कि गांधी परिवार के तीनों सदस्य सांसद बने। उन्होंने ये भी कहा था कि दोनों सीटों पर उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा के लिए बुधवार को एक बैठक हुई थी, लेकिन कोई फैसला नहीं हुआ। साथ ही अभी तक आधिकारिक तौर पर प्रत्याशी के नाम का ऐलान भी नहीं हुआ है। लिहाजा राहुल गांधी और सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव की तस्वीरों के साथ कांग्रेस के स्लोगन को ही प्रमुखता में रखा गया है। कुछ होर्डिंग पर प्रियंका और सोनिया गांधी की भी बड़ी तस्वीरें लगाई गई हैं। कांग्रेस सूत्रों का दावा है कि अमेठी और रायबरेली सीट से राहुल और प्रियंका गांधी ही उम्मीदवार होंगे। कौन किस सीट से लड़ेगा, फिलहाल ये तय नहीं है। दावा किया जा रहा कि गुरुवार शाम तक प्रत्याशियों के नामों की आधिकारिक घोषणा कर दी जाएगी। आपको बता दें कि नामांकन की तैयारियों के लिए दिल्ली और प्रदेश कांग्रेस कार्यालय से गाड़ियां भी भेजी गई हैं। बुधवार को तैयारियों का जायजा लेने के लिए सोनिया गांधी के प्रतिनिधि रहे के एल शर्मा अमेठी पहुंचे। उन्होंने ब्लॉक स्तर पर कांग्रेस पदाधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने पदाधिकारियों से कहा कि 3 मई को नामांकन के लिए तैयार रहें। 3 मई को ही अमेठी और रायबरेली में नामांकन की आखिरी तारीख भी है। राहुल गांधी वर्तमान में केरल के वायनाड निर्वाचित क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, जहां से उन्होंने 2019 का लोकसभा चुनाव जीता था। इस बार भी राहुल वायनाड से चुनावी मैदान में है। सात चरण के आम चुनाव के पांचवें चरण में 20 मई को अमेठी और रायबरेली निर्वाचित क्षेत्रों में मतदान होगा। आपको बता दें कि राहुल गांधी पहले ही कह चुके हैं कि उन्हें अपनी पार्टी से जो भी आदेश मिलेगा वो उसका पालन करेंगे। वर्ष 2004 से 2024 तक रायबरेली निर्वाचित क्षेत्र का प्रतिनिधित्व सोनिया गांधी ने किया। आपको बता दें कि भले ही अमेठी और रायबरेली में शुक्रवार को नामांकन की तैयारियां जिला इकाइयां कर रही हैं, लेकिन 3 मई को राहुल गांधी और प्रियंका के चुनावी कार्यक्रम भी है। राहुल गांधी 3 को दक्षिण ओडिशा कोरापुट संसदीय क्षेत्र के तहत रायगढ़ के दौरे पर जा रहे हैं। सुबह 11 बजे एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे, जबकि प्रियंका गांधी 3 मई को फतेहपुर सीकरी में कांग्रेस प्रत्याशी के समर्थन में रोड शो करेंगी।
ये कार्यक्रम एक तरह से तैयारियों और दावों पर भी सवाल खड़ा कर रहा है। अगर कार्यक्रम रद्द किया गया तो नामांकन बिना अड़चन के हो सकता है, लेकिन कार्यक्रम तय समय से होने पर नामांकन में मुश्किलें आ सकती हैं। अब इस पर आपकी क्या राय है? क्या लगता है आपको, क्या अमेठी से राहुल गांधी को उतारा जा सकता है? आपकी राय कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। तब तक बने रहिए Yugcharan के साथ।